हेलो फ्रेंट्स दू सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेल्कम फ्रेंट्स अलफ दिन पर एक्सल टुटोरियल में आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट फॉर्मुले की तरह फॉर्मुला एक्सराइज 3 लास्ट वीडियो में हमने दो फॉर्मुला एक्सराइज देख चुके हैं पेरोल से रिलेटिट फॉर्मुला एक्सराइज 1 और फॉर्मुला एक्सराइज 2 जिसमें हमने बात करें थी फॉर्मली कैल्कुलेशन और कंडीशन के अंदर कैसे कैल्कुलेशन हम करते थे अलाउंस जो हमें मिलते हैं यहां पर हम फॉर्मला एक्सरसाइज 3 में देखने वाले हैं ओवर्टाइम कैसे कैल्कुलेशन करना है ट्रैवलिंग पर किलोमेटर के हिसाप से अगर हम employee को amount देते हैं तो वो कैसे कैल्कुलेशन करना है और leave deduction वो हम कैसे कैल्कुलेशन करेंगे मान के चल रहे हैं यहां पर 26 दिन का हमारा standard working days होता है और उसके according हम यहां पर leave की deduction करने वाले हैं वो days different हो सकते हैं उसके लिए हमें divide according to days के करना होगा तो आएए देखते हैं यहां पर यहां पर कुछ employees हैं उनके designations हैं उनकी basic salary given है और जो total distance आप देख रहे हैं वो सिर्फ विराट और महेस के नाम में ही include है वो इसलिए क्योंकि sale department वालों को हम यहां पर दे रहे हैं पर किलोमेटर के साबसे amount तो उपर की तरफ यहां पर कुछ आप देख पाएंगे conditions given है जो overtime है वो डेट सो रुपे पर hours के साबसे employee को मिलेगा अगर जितने भी hours employee extra overtime करता है traveling per kilometer का amount होगा 15 रुपे पर किलोमेटर यह हम सिर्फ assume कर रहे हैं यह criteria different हो सकता है conditions अलग हो सकती है company के point of view से सिर्फ हम assume करके चलते हैं और इनी के base पर हम calculation करने वाले हैं और आगे leave deductions की हम बात करी चुके हैं 26 दिन के working days के according तो नीचे जो condition है जो sale department वाले आप देख पा रहे हैं यहाँ पर total distance given है 560 km विराट में और महेस में 640 km तो इनको जो मिलेगा 15 रुपे पर किलोमेटर के इसाब से मिलेगा आप देख पाएंगे amount for distance एक column है जिसमें हमने अपने cell की multiply कर रखी है 15 से वो इसलिए क्योंकि 15 रुपे पर किलोमेटर के इसाब से employee को हम distance का amount दे रहे हैं इसी तरीके से यहाँ पर leave day कुछ mention है किस employee ने कितने दिन की छुटी करी है आप देख पाएंगे leave day 1, 1, 2, 0 और 3 जिस employee ने कोई छुटी नहीं करी है उसका कोई deduction नहीं होगा और यहाँ पर जिनकी ज़्यादा deduction होनी है जिनकी ज़्यादा छुटी है वो हम calculation करने वाले हैं leave amount वाले column में leave amount column में जो हमारी salary है basic salary उसको हमने पहले divide करा है 26 से जो कि हम पहले ही assume कर चुके है 26 का हम working day मान रहे हैं पूरे month में यानि कि हम पूरी basic salary को अगर 26 से divide करते हैं तो हमें one day की salary मिल जाएगी और उस one day की salary को हम leave day से multiply कर देंगे और यह जो leave day आप देख रहे हैं यह e column में हमारा available है इसलिए हमने leave amount के cell में multiply करा है e2 cell से यानि कि जितनी भी छुटी वहाँ पर applicable होंगी उसके according total leave amount हमारा calculate हो जाएगा overtime column में आप देख पाएंगे सभी employee के overtime mention है 9 hours 12 hours पूरे month में उन्होंने कितना overtime करा है उसी के according जो हमारा column है overtime amount का उसमें हम 150 की multiply कर रहे है overtime के cell से यानि कि F column में हमारा overtime given है तो हमने 150 multiply F2 cell से करा है इसी तरीके से F3 F4 cells को हम सीधा drag कर देंगे और सभी employee की overtime के amounts को हम calculate कर पाएंगे बात करेंगे net salary की तो net salary में हमें जो sum करना होगा हमारा basic salary तो हमें मिलेगी मिलेगी साथ की साथ overtime को हमें उसमें जोड़ना है और यहाँ पर जो जो sale वाले designations department वाले employee हैं उनको यहाँ पर amount for distance भी मिलेगा और deduction होगा leave amount का अगर उन्होंने छुटी करी है तो यह सब हम calculation देखने वाले हैं practically excel के अंदर यहाँ पर हम excel seat में आ चुके हैं और जैसी pdf में table दी थी वो हमने यहाँ पर create कर ली है अब आप amount for distance column में है और यहाँ पर हमें calculation करनी है वो sale department वाले employee के लिए करनी है और हमें formula जो apply करना है equal d4 क्यूंकि हमारा जो cell number है d4 उसकी हमें multiplication कर देनी है 15 से क्योंकि हमारा जो distance amount है per kilometer वो 15 rupees है इसी तरीके से हम यहाँ पर calculation कर लेंगे वो d6 cell की सीधे कर लेंगे 15 से आप चाहें तो यहाँ पर amount for distance directly सभी का निकाल सकते हैं यहाँ पर हमें equal करना होगा cell और multiply कर देनी है उसकी 15 से control enter हम करेंगे तो हो सकता है error आएगी क्योंकि जो cell है वो blank है और blank cell में जो हमारा output है वो 0 या value error दे सकता है अगर आप पुराने version में work करेंगे तो वहाँ पर जरूर value error आएगी आपको आप उसको क्या करेंगे यहाँ पर सीधे 0 put up कर देंगे जिससे हमारी calculation multiply होके 0 आजाएगी जिन जिन employee का distance 0 है otherwise अगर आप अपर version में work कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको कोई mistakes नहीं होगी आपका सीधा जो value है अगर blank text से multiply होता है तो वो सीधे 0 आ जाएगा leave amount की calculation करने के लिए हमें हमारे formula में basic salary के साथ divide करना है 26 क्योंकि हमारा networking days हम मान रहे है 26 का है पूरे month में और multiply कर रहे हैं उसको leave day amount से leave day आपका देखेंगे e to cell में आपका applicable है यहाँ पर हम enter press करेंगे enter press करके हमें leave amount मिल चुका है हमन्त amount जो हमन्त का leave amount है आप सीधे इसको double click करते हुए drag कर देजिए सभी के leave amount शो हो जाएंगे overtime amount की बात करें सभी को आप पहले select कर लीजिए cell को equal के साथ पहले तो overtime का amount है वो है 150 उसको आप multiply कर देंगे उस cell से जिसमें overtime के hours दिये गए है जो की है F column और हम जो work कर रहे हैं वो है second row के लिए इसलिए यहाँ पर हमने multiply कर दिया है F to cell से सीधे हमें control enter को press करना है और control enter को press करते ही हमारी सभी calculation automatically हो चुकी है अब net salary के लिए हमें क्या करना होगा हमें sum करना है अपना basic salary को overtime को और minus करना है leave amount को तो आप sum के अंदर एक parameter पास करा दिजिए जैसे basic salary कोमा आपका overtime का पूरा amount या distance का amount क्योंकि यहाँ पर sales के department भी हम formula automatically drag करके लगाने वाले हैं तो फिलाल हम यहाँ पर zero value से अगर pass कराते हैं sum तो कोई भी fact नहीं पड़ेगा बाकी department पर क्योंकि अगर हम यहाँ पर amount for distance नहीं लेते तो फिर नीचे हमें manually amount for distance देना होगा उन designations के लिए जो sales department में है इसलिए हमने formula में automatically यहाँ पर amount for distance ले लिया है जिससे नीचे हमें formula different ना करना हो अब leave amount हमें deduct करना है तो हम इसे sell में नहीं लेंगे कोमे के बाद हम ले देते है over time amount को सभी चीजे लेने के बाद हमें यहाँ पर parenthesis को कर देना है close और minus के साथ देना है leave amount सिधे हम कर देंगे control enter और automatically यहाँ पर पूरी salary calculate हो चुकी है तो यह था एक छोटा सा वीडियो आपको explain करने के लिए कि आप normally payroll system अगर different conditions है over time से related लेव डिडक्शन से related तो वह आप कैसे calculate करेंगे hopefully वीडियो आपको clear होगा अगर आपको कोई भी query है तो वह comment box में आप लिख सकते है मैं next वीडियो में उसको explain करने की कोशिश करूँगा थैंक्स फर वाचिंग बाबाए कर दो, कर दोवाए